प्रोग्राम स्पॉंसर्ड बाई शिरी सुरेंद्र कुमार जैन, शिरीमती चंदन जैन, राहुल जैन, मनी जैन, तलापती लो, जम्मु कश्मीर ये साधना आत्मा की है, केवल आत्मा, तीनों लोकों की संपता एक तरफ, चक्तरवर्ती का खजाना, कल्प विक्ष, नावन इधान, सारी सिध्या, व्यक्ति को मिल जाए, प्रन्तु आतम बोध ना हो, आतम ग्रिष्टी ना हो, आतम ग्यान ना हो, तो व्यक्ति भी संसार में प्रभन करता रहेगा, क्यों चक्तरवर्ती का खजाना आज इस पुरुन होने पर खत्म होगा, नावन इधियां भी खत्म होगी, कल्प विक्ष भी, कब तक आपको सुख दे सकता है, जग तक तुमारा जीवन है, तो मिक्ष देव लोग तक भी जाया है, फिर वापस लाटे, मैं और आप, जात्रा की नरकों की, अपने ही कर्म के कर्म, जब आत्मा का सभाव और विभाव, ये कर्म क्यों होते हैं, जब मुह के कर्म आत्मा विभाव में जाती है, तो क्रो, दुमान, माया, लोग, राग, देश, फज जाती है, और शरीर कर्म करता है, मैंने किया, मैंने किया, कर्म का बंदन होता रहा है, प्रतीपल, प्रतीक्षन, हम कर्म का बंदन भी कर सकते हैं, और कर्म के नज़रा कर सकते हैं, इसको अच्छी तरह समझ लीजी, ये साधना कर्म नज़रा की है, ये साधना आपका लक्ष, पहले अ इसको जो कुछ तुम्हारा नाम है पद प्रकिष्टा है समंध वो रहेंगे कि जाएंगे नहीं उन समंधों के साथ जो आपका अटेच्चमेंट है असक्ति है जो मोह है जो वासना है जो अहिंकार है राग दिश्च उसको अलग करने समंध रहेंगे प्रंतु वो समंध में कामना वासना नहीं होगी ऐसे भी जीवन जिया जा सकता है यह याता यांती यास्यन्ती योगिना सर्व संपदम समराध्यव चित रूपम् शुद्ध मानंद मंदिरम जो योगी आत्मा की सर्वसंपद्धी प्राप्त कर रहे हैं प्राप्त करेंगे वह सभी शुद्ध और अनंध के मंदर के समान ग्यान सरूप आत्मा की राधना करकी रही जिन्होंने मोक्ष पराप्त किया जिन्होंने केवल ग्यान पराप्त किया जिन्होंने सिद्वस्था पाई सभी तर्थंकर भगवन केवली भगवन अरहन परमात्मा उन्होंने इसी आत्मा की साधना से ही पराप्त किया पहल ते अपनी सरूत को समझू स्वे रूप स्वे यानि मैं स्वे मैं मैं कौन शरीर नहीं मन नहीं बुद्धी नहीं नाम नहीं पदनीh पृतिश्ट कर्म कि इस सादना की अलग है और मैं अलग है दुनें जूड़े अदे करम के कारम जुड़े हैं, पूरव करम का, हम सब कठे क्यों हैं, आजूश करम के कर, जिस आजूश करम पूरा होगा, डे अलग आत्मा लग, पर आत्मा को आज का विज्ञान प्रूब नहीं कर सका, भकि आत्मा निरा कार है, आत्मा का वर्न नहीं, गंद नहीं, रस नहीं, स्पर्श नह आत्मा खाती नहीं पी आत्मा ने कभी खाया वानी कहती है कि अभी तक आत्मा ने अनका एक दाना भी ग्रहन नहीं किया आत्मा ने पानी की एक बूंद आत्मा नहीं पी जो कुछ कर रहा है शरीर कर रहा है आपने कितنا भोजन कर लिया मैंने कितना भोजन कर लिया जब से जनम यह तब तक इस जनम की बाद देखो अंदर ठीका खाया निकाई खाया निकाई फिर भी और प्यासे हैं और चाहिए और चाहिए ज़ी पचास साल की जिंदगी zaffy और भी मिल जायो को के तो सदॉख्र से आपको कुछ भी ना मिले मिले हुआब तो दो कटीन साजन असान नहीं को माला करने आसान कि माज्क कमन करना करण का त्रव्यक्तिक करलेता है कि सदॉख्र सदॉख इस साजना कब अपने जीए जीवन में पचाना, रमन करना, चलना, पहला तो यही किसी को विश्वास ही नहीं कि मैं आत्मा हूँ, पहला यह पक्का करो कि तुम आत्मा हो, सब सुविकार करते हो, कि मैं आत्मा हूँ, किसी साधक साधिका को रती वर भी शंका है, कि पता नहीं आत्मा है कि नहीं, पता नह बोली तो जा रहे हैं, आप कई तो जा रहे हैं, आत्मा बात्मा कुछ अन्वाव तो होता नहीं, दिखाई देती नहीं, मन लगता नहीं, घबराट होती है, ऐसा शुरु शुरु में होता है, किसी सादक का मन घर जाने को भी करता है, किसी घर जने का मन करता है तो अभी बता दो अभी जा सकते हो जाना चाहते हो उसके बाद हम नहीं भेजेंगे यह मन है जो मन चला की खेलता है मन कहता है कहां फस गए घर अच्छा था टीवी थी नौकर चाकर थे फोटल में चले जाते हैं खाना खा लेते हैं मिलते हैं गफशाब कर ले यह क्या रख आत्मा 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 क्या मिलता आत्मा आत्मा यह सब मन की चालने हैं या तुम्हारे मन में भी आ सकता है कोई बात नहीं मन को साइड करते हैं तुम मन के पेछे लगना नहीं मन तुमारा मालिक बन गया तब उसको नौक्त बनाना है कि जो मैं चाहूंगा तुम वही करना है यदि इस तरह से संकल्प बद आ जाओ पतल विश्वास की शरीर अनंत बाहर बदले है तुमने और मैंने तुमने तुझे तुमारा अनंत पुन्य है कि तुमने चुना साधना को अपने आख के लिए सारे घर के समंद तोड़े यहां अग्साधू की तरह है एक बिक्षू की तरह है आपको जो भोजन मिल गया ले लिया जैसे कहा वैसे कर लिया कपड़े नहीं बदले आपने पर साधू की तरह जिवन जी रहे च्योंकि समंद किसी से है यह रिष्टा नाता नहीं कोई बाचीत नहीं मां यह बात्मा की साधना का इस चार दिन साधू की तरहoreं रह के देखो आपको अच्छा लगे तो स्थेकार कर लेना नहीं लगे तो अपने घर चले जाना, और मना करता है आख, तुमारा घर, तुमारी शेक्री, तुमारी दुकान, तुमारी बीबी, बच्यक है, अनंतिकाल तक है, वो रहेंगे, कोई जाने वाले, और पकड़ के तुम रख नहीं सकते हैं, जब तक तुमारा आईश है, तब तक तुम उस का ता नहीं नहीं हो गिया मैं तो ठीक हूय है वो बूढां हो ए उसके बाद बाल काली हूए मेरे तो काली हूए थे उसब मन रस्ते निकालता रुद्री करते थीख हैं НА को मन कहुराब ठीक है ना इन दुनियों के सिक बहुत प्यारी लगते हैं आंखों को नई पिक्टिर आजी आपका मन करता देखने को फटावट कितनी तुम ने गृष्चे देखे क्या तृपती आई आंखों को कालों ने कितने संगीत सुने इस जिब्भा ने कितना रस लिया शरीर को आपने क्या क्या नहीं दिया गर्मी लगी पंखा चला लिया एसी चला लिया सरदी लगी गर्म बस्तर दे लिये मन ने चाहा घूमो आप घूमने चले गए जो कुछ मन ने चाहा तुमने किया क्या तुम्हें आंत्रिक सुख एक सुख है बाहर का लगता है सुक अम तरे वो सुक दुख देता है निश्चित दुख देता है जो स्ञ्योग अब विजोग होने वाला है बेते का जनम हुआ बड़ा होगा जवालिय आएगी शादी होगी कब तक तुम उसके साथ रहोगे एक समय आएगा वो अलग हो जाएगा तुम अलग हो जाएगा वो चला जाएगा तुम चले जाओगा इस सारे समंध शरीर की यदि आपने हाँ इस देह का बहुत बड़ा भी योग है ये मानव की देही प्रमात्मा को प्राप कर सकती है और कोई देह प्रापत ने देव का वेकरे शरीर हो रहता वो इस सादना नहीं कर पाते है मनुश्य ही कर सकता पशुपक्षी नहीं कर सकता नरक के नेरी के तो भ्यंकर दुखी दुखी तुम कर सकते, मैं कर सकते तो आपका प्रबल पुरिशाद चाहिए पहली बार सत्य क्या है एक सत्य है आत्मा एक सत्य विप्रा बहुता भवन थी उप्रशित करिशियू ने कहा तुट्थिस वांग इस सेज़ इस काल अट्य मैनी सत्य एक है वह तुम स्वें आत्मा जैसे मिट्टी के बिना घड़ा नहीं बनता सूत के बिना वस्तर नहीं बनते धातू के बिना गहने नहीं बनते लकडी के बिना गाली नहीं बनती बीज के बिना विरिक्ष नहीं बनता इसी तरह शुद्ध आत्मा के समर्ण के बिना मोक्ष की प्राप्ती नहीं हो सकती मोक्ष जाना देखिए एक स्वरग है कि मोक्ष स्वरग तुम बहुत बार जाया है हीरे ज्वारात निर्टे संगीत शरीर ने सब होगा फिर वापस लोटना पड़ेगा एक मोक्ष जो सुख ही सुख अनंत सुख में आत्मा लीन हो जाती वापस नहीं आती बोल आपको मोक्ष चाहिए के स्वरग चाहिए मोक्ष सब को चाहिए किसी किसी को स्वरग चाहिए किया तो कि स्वरग का सुक भोगले फिर मुख चले जाएंगे क्यों भाई क्या क्या ला स्वरग का सुक भोगला क्यों मुख चाहिए निरने करो चाहिए क्या स्वरग भी चाहिए और मुख चाहिए और मुख चाहिए ना इतना संयम पाला, इतनी क्रिया की, इतना दान, शील टप की अराधना की, कि किस देव लोग पांच अनुत्र विमानों में नहीं गए, वहाँ एक भवातारी होते हैं, बस हो सीधे मुक्ष जाते हैं। 21 देव लोग तक तुम और मैं जाया इतनी करनी की, पर हमें पता ने, मनश्य भी बने, लूले, लंगडे, विखारी भी बने, पशु पक्षी भी बने, बिल्ली, चुहा, कुत्ता, मगरमा, चिशेर, सब बने, तुम और मैं, कोई योनी खाली नहीं, कोई समंध ऐसा नहीं, न दिर लेने के लिए आगख को इस आत्मा की सादमा करने, शुद्य आत्मा की समर्ण के बिना मोख्ष, सुद्य आत्मा का समर्ण करना, मोख्ष बरिक्ष का बीज है, ये बीज है सतत चिंतन करते रहें आप एक चिंतन करने से क्या होता है आप अपने सभाव में आते हैं सभावी धर्म है धर्म और कोई नहीं धर्म किर्या में नहीं है धर्म उपास्णा में नहीं वो तो क्या है पुन्य कफल है धर्म है सभाव में लीन हो जाना आत्मा का आत्मा में स्थित हो जाना जब तुम गहरी ध्यान में जाओगे ये आत्मा स्वेह में स्थित हो जाएंगे सुख परकट होगा भी तरसे वही सुख है परकट शमय लगेगा टाहम लगेगा अई जो मोहनिय करम भादि ऐसको लग करना पड़ेगा प्यारे गुरुवानी है बड़ी ही सुहानी है मेरा परस्थभगे रहा है कि मुझे अचार्य India에 मेरे शाद्ना करने का भॉर्सर मिला और साद्ना करने में मैंने अन्भो किया है कि जैसे जैसे हम साधना में आगे बढ़ते है तो हमारे कसाए शान्त होते है प्यारी गुरुवानी है बड़ी ही सुहानी है आंके बन, मन बचन काया शान, शरीर शान, विचार शान, सृष्टी शान, वातावन शान, हर दिशा, हर किनारा शान, शान, शान सिर के सिरे से पांग के मुठे तक अपने भीतर शुब्द के अतना का सास कीजिए तो उनके इवल आत्मा हो आत्मा आत्मा सिर के सिरे से पांग के मुठे तक असंध्यार परदेशी आत्मा अपने भी दर गहरे गहरे चले जाएं मैं आत्मा हूँ यही सत्य है इस सत्य को आत्म साथ करते ते ले जाएं इसमें एक लंबा गयरा स्वांस लें अरिहन्त प्रमात्मा के चल्मा में अनंद कर्टकिता क्यापत करें एक और लंबा गयरा स्वांस अरिहन्त प्रमात्मा के चल्मा में नमन अरबंदन नमा अरिहन्तानंग नमा सिद्धानंग नमा आईजियानंग नमा उज्जयनंग नमा लोय सब साउनंग धंव मंगल मुकिठं आहिंसा सैयमोतवो देवा वित्तंग नमंग संती जा सिद्धं में स्यामनो चैता भारंग वासंग चकवत्ती महदियो संती संती करलोय पत्तोगई मनुत्तरम, चैता भारंग वास्वं चक्वट्टी महदियो संति संति करलोय पत्तोगई मनुत्तरम, शिरी चत्तारी मंगलं, अरहंता मंगलं, सिध्धा मंगलं, साहु मंगलं, केवली पानत्तो धम्मों मंगलं, चत्तारी लोगुत्तम, अरहंता लोगुत्तम, सिध्धा लोगुत्तम, साहु लोगुत्तम, केवली पानत्तो धम्मों लोगुत्तम, चत्तारी सरणं पवज्जामी, अरहंते सरणं पवज्जामी, सिध्धे सरणं पवज्जामी, साहु सरणं पवज्जामी, केवली पानत्तं धम्मं सरणं पवज्यामी चारे शरण दुख हरण जगत में और नसरणा कोई होगा जो उसका आजरे अमारे अपद होगा उसका सदाई मंगल होगा प्रोग्राम स्पॉंसर्ड बाइ शरी सुरेंद्र कुमार जैन शरीमती चंदन जैन राहुल जैन मनी जैन तलाप्ती लो जम्मु कश्मी प्यारी गुरुवानी है बड़ी ही सुहानी है